आमतौर पर देखा जाता है कि हड़बड़ी और रोज़ाना की भागदौड़ में अक्सर ही हमारे हाथ से कोई ना कोई सामान गिरकर टूट जाता है या खराब हो जाता है। कई बार तो ऐसा भी होता है कि हम खुद ही औंधे मुंह गिर पड़ते हैं। हालांकि इन सब बातों से कई लोग कभी सोचते हैं कि यह सिर्फ एक अपशगुन है, मगर आपको बता दें कि अगर आपके साथ कभी ऐसा हो तो आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आज हम आपको बताने जा रहे हैं कि हाथों से चीज़ों का गिरना या फिर इस तरह की किसी घटना का होना किसी प्रकार के वास्तु दोष को दर्शाता है, उसका अच्छा प्रभाव पड़ता है या बुरा। नमस्कार, स्वागत है आपका myjyotish में, मैं हूं देश मंगल। सबसे पहले हम बात करते हैं उबलते दूध के गिरने की। तो आपको बता दें कि दूध को चंद्रमा से जोड़कर देखा गया है और वास्तु के अनुसार ऐसा बताया जाता है कि उबलते दूध के गिरने की वजह से सुख समृद्धि में बाधा आती है। उबलते दूध का गिरना यानी परिवार के सदस्यों के बीच लड़ाई झगड़ा होने का भी संकेत होता है। परिवार के सदस्यों के बीच लड़ाई झगड़ा होने का भी संकेत ये देता है। वहीं दूसरी तरफ कुछ अन्य धार्मिक मान्यताओं के अनुसार बताया गया है कि यदि दूध या फिर दूध से बने किसी भी वस्तु के गिरने से परिवार पर घोर संकट आ सकता है। इसके अलावा हम लोग बात करते हैं तेल के पात्र के बारे में, जिसे लेकर बताया गया है कि यदि तेल का पात्र या बर्तन आपके हाथ से छूट जाए या लुढ़क जाए या फिर कढ़ाई में डालते वक्त तेल का पात्र आपके हाथ से गिर जाए तो इस परिस्थिति में परिवार पर कोई बड़ा संकट आ सकता है। आने वाले समय में आपके ऊपर कोई बड़ा खर्च हो सकता है। ऐसे में आपको तुरंत सावधान हो जाना चाहिए तथा फिजूल खर्च पर रोक लगानी चाहिए।